Hello everyone, this is Anupam Gambhir and you are watching Anupam English Classes. आज के इस video लेक्चर में हम class 11th English hornbill book से the laburnum top poem पढ़ेंगे, जिसके पोएट टेड हग्स हैं। इस पोम की आज हम समरी और इसकी वर्ड मीनिंग्स देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पोम की समरी। सबसे पहले थोड़ा सा टाइटल के बारे में समझते हैं। The laburnum top, laburnum एक ट्री का नाम है जिसे हिंदी में हम अमलतास का पेड़ कहते हैं। टॉप यानी कि उसके हाईएस्ट ब्रांच पर, उस सबसे ऊपर की जगह पर, ऊपर चोटी, अमलतास पेड़ की चोटी टाइटल है हमारी पोम का। स्टार्ट करते हैं समरी। पतझड़ के समय में यानी कि सितंबर के महीने में दिन के समय सूर्य के प्रकाश में अमलतास वृक्ष की चोटी बहुत ही शांत और चुपचाप होती है। इस वृक्ष के कुछ पत्ते पीले हो गए हैं, किंतु उसके बीज पूरी तरह गिर चुके हैं और जो बीज गिरे हैं वो भी क्या है, येलो ही है, पीले ही हैं। अचानक एक सोन चिड़ी, गोल्ड फिंच एक बर्ड होती है जिसे हिंदी में सोन चिड़ी कहते हैं, शाखा के सिरे पर आकर बैठ जाती है। उसकी अचानक चहचहाने की आवाज़ से जो ये अमलतास का पेड़ होता है बिल्कुल शांत होता है, लेकिन जब शाखा पर आकर बैठ जाती है तो उसकी जो शांति होती है वो भंग हो जाती है। फिर एक छिपकली की तरह अत्यंत सावधानी और चिकनेपन से वह अचानक वृक्ष के अंदर चली जाती है, यानी कि उसके मध्य भाग में चली जाती है। तब जो पेड़ होता है वो चू-चू और चहचहाट की ध्वनियों से और पंखों के हिलने और कंपन से बार-बार निकले हुए कांपते स्वरों की छोटी ध्वनियों से भर जाता है। जो पेड़ होता है मतलब उसमें बहुत ही चहचहाट आवाज़ें आने लग जाती हैं। ऐसा लगता है कि जैसे किसी मशीन का चलना शुरू हो गया है। तो वह मशीन नहीं चल रही है, एक्चुअली हो क्या रहा है कि उसके अंदर एक उसका घोंसला था चिड़िया का, जिसमें उसके बच्चे बैठे हुए थे, तो वो चूं चूं करने लग जाते हैं क्योंकि उनको फील होता है कि हमारी जो माँ आ गई है और वो हमारे लिए खाना लाई होगी। जो पूरा पेड़ होता है हल्का सा हिलता हुआ प्रतीत होता है और उत्तेजित भी लगता है। शायद वो जो सोन चिड़ी थी वो अपना घोंसला वहाँ बना रखा है, इसमें ऐसा प्रतीत होता है कि उसने एक घोंसला बना रखा है और उसके अपने छोटे-छोटे बच्चों को वो भोजन देती है वहाँ आकर, जिसकी वजह से सभी बच्चे खुश हो जाते हैं और फड़फड़ाने लगते हैं, चूचहाने लगते हैं। और फिर क्या होता है, जब वो उनको खाना खिला देती है उसके बाद, अ, चहचहाने और सीटी की हल्की सी ध्वनि के साथ, आ, धीरे से आवाज़ से साथ आहिस्ता से आकाश की तरफ ऊपर उड़ जाती है। और एक बार फिर वो जो पेड़ होता है जो पहले शांत होता है, अमलतास का पेड़, फिर से शांत हो जाता है और खाली सा प्रतीत होने लगता है। स्टूडेंट, यहाँ चैप्टर की समरी कंप्लीट होती है और इस पोम का जो हमारा थीम है वो पावर ऑफ लव है। लव की पावर को शो करती है पोम। बहुत ही छोटी, बहुत ही इजी और प्यारी पोम लिखी है हमारे पोएट टेड हग्स ने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं word meaning. First word is laburnum.
A short tree with hanging branches, लटकी हुई ब्रांचेज हैं, छोटा पेड़ है, इसे हिंदी में अमलतास का पेड़ कहते हैं। टॉप, हाईएस्ट टॉप यानी कि ऊपर की चोटी पर। गोल्ड फिंच आ स्मॉल बर्ड है, येलो फेदर्स हैं जिसके, सोन चिड़ी कहते हैं हिंदी में। ट्विचिंग, क्विक मूवमेंट, झटके से जब वो उड़ती है, it is called twitching. Chirp, sound of birds, bird की साउंड है ये। सडननेस, क्विकनेस, अचानक से। स्टार्टलमेंट्स की मीनिंग है सडन सरप्राइज, अचानक से चौंकना। स्लीक है ग्लोजी और स्मूथ यानी कि चिकना। अलर्ट की मीनिंग है सावधान हो जाना, वॉच, वॉचफुल। एब्रप्ट की मीनिंग होती है सडन, अचानक या आकस्मिक कह सकते हैं। थिकनेस, द मिडिल पार्ट, जो बीच का पार्ट होता है जहाँ पे बहुत ही घने पेड़ पत्ते हैं, it is called thickness of the tree. Chittering, twittering, twittering की मीनिंग भी चहचहाना होती है, singing of a sound of bird.
Next.
Next word is tremor, a slight movement, कंपन होना। Thrilling, to produce a chirping sound. Trembles, to shake, ईंधन झोंकना। Next word is thrills, sudden feeling of excitement. Stoke, add fuel, उसमें ऐड कर देना। और फील्ड्स, मूविंग ब्रिस्कली। और बेयर्ड की मीनिंग है स्टीपी यानी कि लकीरें जो उसके फेस पे थी ना बर्ड के, पूरी बर्ड तो क्या थी, वो पूरी बर्ड येलो कलर की थी, लेकिन उस पे फेस पे एक मास्क लगा हुआ था, वो थोड़ा सा ब्लैक कलर का था, तो जिसे हम कहते हैं बेयर्ड फेस यानी कि स्टीपी लकीरें थी थोड़ी ब्लैक कलर की। ईरी का मीनिंग होता है स्ट्रेंज यानी कि अजीब सा। डेलिकेट की मीनिंग है लाइट या प्लीजेंट, हल्की सुहावनी कह सकते हैं हिंदी में। लॉन्चेज अवे की मीनिंग है jump forward with a load force यानी कि तेजी से उछल के जब वो चली गई थी ना लास्ट में bird, it is called launches away. Next है इन्फिनाइट, इन्फिनिट की मीनिंग है स्काई यानी नेक्स्ट है सबसाइड्स, बिकम कामर, फिर से शांत हो गया था ना पेड़, तो इट इज कॉल्ड सबसाइड।
Next.
यहाँ पे स्टूडेंट्स इस पोम की Word Meaning कंप्लीट होती हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम इसी पोम का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन और पोइटिक डिवाइस के साथ आपसे मिलते हैं। I hope you will enjoy this video. Thank you so much for watching. Bye.